Hello hello hello, welcome back to another video. ये वीडियो उन सारे एस्पिरेंट्स के लिए है जो कि आगे जाके नीट देने वाले हैं इन 2024, 2025 और 2026। किसी भी पर्टिकुलर साल में अगर आप ये वीडियो देख रहे हो और आपके दिमाग में क्वेश्चन आता है कि भैया Partial Drop ले क्या नहीं ले, ठीक है, Partial Drop एग्जैक्टली क्या होता है वो मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ आज के इस वीडियो में। बट एग्जैक्टली Partial Drop ले या नहीं ले, और आप में से ऐसे कुछ है कि भाई मुझे पूरा वीडियो नहीं देखना है, मुझे सीधा सीधा कंक्लूजन बताइए, तो इन that case मैं आपको सीधा सीधा बता देता हूँ कि भाई Partial Drop मेरी तरफ से अब बिग नो है, तो आप यहाँ से वीडियो स्किप कर सकते हो। बट आप में से जिनको ये चीज़ सुननी है कि एग्जैक्टली Partial Drop आपको क्यों नहीं लेना है, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। और आपने बेसिकली कितनी पढ़ाई करी है आप में, क्योंकि अगर आप एक ड्रॉपर हो या फिर एक Partial Drop लेने वाले हो या फिर कुछ भी हो, आप नीट देने वाले हो, तो इन that case नीचे कमेंट सेक्शन में लिखो कि आपने एग्जैक्टली कितनी पढ़ाई की है। यहाँ से अपन से एक सीरीज शुरू करने वाले हैं जिसमें कि मैं आपके साथ एग्जैक्ट टॉक्स करने वाला हूँ, एग्जैक्ट बातें करने वाला हूँ, आपके प्रॉब्लम्स यहाँ पे सॉल्व करने वाला हूँ। आपके रियल लाइफ रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकते हैं या फिर आपके नीट के रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकते हैं, नीट के प्रिपरेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। आपको बस क्या करना है, मेरे इंस्टाग्राम आईडी Raj Bhosle डॉट आई जी वहाँ पे जाओ या फिर कमेंट सेक्शन में जाओ, वहाँ पर अपनी प्रॉब्लम्स लिखो कि भाई ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है, ये ये दिक्कत है हमको आ रही है, कुछ भी प्रॉब्लम हो वहाँ पे जाके लिखो, उसका सोल्यूशन हम साथ में बैठ के निकालेंगे। बट इस चैनल का यहाँ पे मोटिव ये रहेगा कि भाई not just from counselling point of view आपकी हेल्प कर रहे हैं, बट फ्रॉम पूरा दैट इज़ पूरे लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी यहाँ पर हेल्प करी जा रही होगी, ठीक है। तो टॉपिक पे बात करते हैं कि भाई Partial Drop for NEET basically लेना है कि नहीं लेना है। तो जैसे कि मैंने कंक्लूजन तो बता दिया, बट उस कंक्लूजन का अब मेन पॉइंट के ऊपर बात करते हैं कि एग्जैक्टली Partial Drop होता क्या। Partial Drop basically is NEET preparation along with आप कोई भी प्रोफेशनल कोर्स करो यहाँ पे, that is B M S हो सकता है, बी एच एम एस हो सकता है, बी ओ एम एस हो सकता है, फार्मा हो सकता है, फिजियोथेरेपी हो सकता है, कोई भी प्रोफेशनल कोर्स हो सकता है। यहाँ पे मेडिसिन के बारे में बात कर रहा हूँ मैं specifically, I am not talking, क्योंकि ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा ये चीज़ ऑब्वियस है कि भाई ड्रॉप जो है दैट इज Partial Drop जो है वो ऑब्वियसली कोई आर्ट वाला, कोई कॉमर्स वाला, कोई इंजीनियरिंग वाला Partial Drop नहीं ले रहा होगा ना यार Mbbs अपनी करने के लिए। तो यहाँ पे हम नीट प्रिपरेशन के साथ साथ अगर आप ये किसी भी प्रोफेशनल कोर्स में आप एनरोलमेंट ले रहे हो जस्ट because कि भाई मैं इस पर्टिकुलर कोर्स में जाऊँगा, प्रोफेशनल कोर्स में जाऊँगा, सुबह कॉलेज अटेंड करूँगा, शाम को आके नीट का प्रिपरेशन करूँगा एंड अगले साल नीट एग्जाम दे के इस पर्टिकुलर सीट को मैं यहाँ पे छोड़ के बेसिकली चले जाऊँगा, एक नया कॉलेज में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मेरे को मिल जाएगा। ये आपकी बेसिक सोच है, मतलब that is what is Partial Drop, right. तो इसके ऊपर ही बात करने के लिए आया। अब इसके रीजंस एग्जैक्टली क्या क्या हो सकते हैं उसके बारे में पहले डिस्कस कर लेते हैं कि एग्जैक्टली लोग Partial Drop क्यों लेते हैं। सबसे पहली चीज़ कि भाई तुम्हारे मल्टीपल ड्रॉप्स हो चुके हैं, क्या तुम्हारे मल्टीपल ड्रॉप्स हो चुके हैं, बहुत सारे अटेम्प्ट्स दे चुके हो। यूजुअली क्या होता है दैट इज फ्रेशर्स के दिमाग में ये चीज़ ऑब्वियसली नहीं आ सकती, but next that is first drop जिनका होता है, जिनका second drop, third drop, fourth drop वगैरह होता है, तो इनके दिमाग में ये चीज़ अक्सर आ जाती है कि भाई मैं Partial Drop लूँ या नहीं लूँ। और ये क्यों आता है मल्टीपल ड्रॉप्स लेने के बाद? बिकॉज या तो आपके फैमिली के ऊपर प्रेशर है, फैमिली फैमिली में से पापा पापा या मम्मी आपको बोल रहे हैं कि भाई कोई कोर्स ले ले, तेरे से तो पता नहीं यार ये चीज़ हुई नहीं तो एटलीस्ट ये चीज़ तो हो जाएगी, समझ रहे हो, ये चीज़ नहीं हुई तो एटलीस्ट ये चीज़ हो जाएगी, वो सोच के तुम जो है वो Partial Drop में एनरोलमेंट ले लेते हो, आगे जाके अपना फ्यूचर और ज़्यादा ख़राब करने को, बिकॉज इसकी साइकोलॉजी जो है वो मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ आगे।
ठीक है। तो मल्टीपल ड्रॉप्स उससे दैट इज़ लिंक्ड है, दैट इज़ आपका फैमिली प्रेशर लिंक्ड है, उससे आपका लो सेल्फ कॉन्फिडेंस भी लिंक्ड है, दैट इज़ ये आप खुद पे ऊपर आपको बेसिकली भरोसा नहीं, आप दो चीज़ों पे दैट इज़ दो नाव पे सवार होना चाहते हो। आप अपने पेरेंट्स को ये चीज़ कन्विंस नहीं कर पा रहे हो कि नहीं मुझे एक और ड्रॉप लेना है या फिर मुझे ड्रॉप लेके मुझे नीट को क्लियर करना है। यहाँ पे मैं ड्रॉप लेना जो है मैं उस चीज़ को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ। सबसे पहली चीज़ ये मैं क्लियर कर देता हूँ। मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखोगे ना तो मैं तो हर एक स्टूडेंट को जिससे भी मैं बात करता हूँ मैं उनसे यही चीज़ कहता हूँ कि भाई नीट का दो अटैम्प्ट से ज़्यादा अगर आप ले रहे हो तो वो आप अपने भरोसे लो। मैं, मेरा तो एकदम स्ट्रिक्ट यहाँ पे चीज़ आती है कि भाई फ्रेशर अगर हो तो नहीं हो रहा है कोई बात नहीं, एक फुल अटेम्प्ट वाला जो ड्रॉप है वो आपका होना चाहिए, तब जाके आपका सिलेक्शन जो है वो होने के ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट उसके बाद भी अगर आपका चांसेस दैट इज़ आपका अगर सिलेक्शन नहीं हो रहा है तो in that case that is आपने अपना जो ड्रॉप अटेम्प्ट है वो एकदम अच्छे से नहीं किया हुआ है, फिर आप मल्टीपल ड्रॉप्स लेते जाओ, उसमें मेरा कोई राय नहीं होगा। बट मुझे ऐसा लगता है कि हर एक बंदा जो है वो एक सेकंड चांस डिजर्व करता है, और अगर उस सेकंड चांस पे भी आपका नहीं हो पा रहा तो फिर आपने डेफिनेटली कुछ ना कुछ दैट इज़ वहाँ पे गलती करी होगी, या फिर कोई अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस की वजह से हो सकता है कि आपका वो सेकंड अटेम्प्ट जो है वो भी सही ना गया हो। बट ये मेन तीन आपके रीजंस आते हैं कि आप क्यों Partial Drop को ऑप्ट करते हो, दैट इज मल्टीपल ड्रॉप्स हो गया, फैमिली प्रेशर हो गया, या फिर आप में बेसिकली सेल्फ कॉन्फिडेंस है। आप ऐसा, आपको ऐसा लगता है कि नहीं यार मैंने अगर एक साल और ड्रॉप कर लिया, ठीक है, मैं आकर घर पे बैठ के पढ़ाई करूँगा, या फिर मैं कोचिंग में जाके भी एक साल और दैट इज इन्वेस्ट करूँगा, हो सकता है कि मुझे यहाँ पे कॉलेज ना मिले तो मैं कॉलेज की सीट मैं मेरे पास रख लेता हूँ और उसके साथ साथ मैं अपनी नीट की प्रिपरेशन कर लेता हूँ, तब शायद हो सकता है कि अगर मैं एक फेल हो जाऊँ तो मेरे पास एक बैकअप प्लान रहे। बैकअप प्लान इतना ज़्यादा यहाँ पे डेंजरस वाली चीज़ हो जाती है। बैकअप प्लान ऑब्वियसली आपके पास एक होना चाहिए, बट ये वाला backup plan this is the worst backup plan मेरे ख्याल में अगर आप एक नीट के एस्पिरेंट हो तो। This is the worst, I would definitely say that this is the worst, because ये आपको आगे जाके लाइफ में इतनी सारी प्रॉब्लम दे सकता है, बिकॉज आपको दो नावों में सवार होने का जो चस्का है वो लग जाएगा, और दो नावों में सवार होने की भी आदत लग जाएगी यहाँ पे। समझ में आ रहा है आपको मैं क्या बोलने का ट्राई कर रहा हूँ? And what are the consequences of a seat prolapse? Seat prolapse का मतलब यहाँ पर ये चीज़ निकल के आती है कि आपने एक सीट को छोड़ दिया, मतलब ऑब्वियसली Partial Drop का मीनिंग क्या है कि आपने एक एलाइड कोर्स या फिर आपने एक आयुष कोर्स में यहाँ पे सीट ले ली, एंड फिर उस सीट लेने के बाद आप उसके साथ प्रिपरेशन करते रहे। आप सुबह कॉलेज जाते हो, फिर शाम को आते हो, अपना अपना दैट इज़ क्या करते हो, अपना नीट का प्रिपरेशन करते हो, एमसीक्यू सॉल्व करते हो वगैरह, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाती हैं नीट के प्रिपरेशन से रिलेटेड। उससे भी रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस बनाऊंगा, तो obviously that is bell notification icon उस चीज़ के लेट करके रखना। बट अपार्ट फ्रॉम इट आपका फिर उसके बाद दैट इज सिलेक्शन हो जाता है। सिलेक्शन हो जाने के बाद आप अपनी सीट छोड़ देते हो, ऑब्वियस सी बात है, उसको बोला जाता है सीट प्रोलैप्स। अब वो सीट प्रोलैप्स के क्या कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं? Most of the times, most of the times अगर आप इन कोर्सेज की सीट छोड़ते हो तो there is a fine of lakhs. और क्यों ना मारे भाई गवर्नमेंट, गवर्नमेंट आपको लैक्स ऑफ फाइन क्यों ना मारे अगर आप एक सीट प्रोलैप्स कर रहे हो। आप अगर आप एक सीट छोड़ रहे हो तो ऑब्वियसली आपने किसी और का चांस मारा हुआ है, आपने एक फ्यूचर डॉक्टर, भले वो आयुष का डॉक्टर हो, आपने एक फ्यूचर नर्स, आपने एक फ्यूचर फिजियोथेरेपिस्ट का, आपने वो पर्टिकुलर सीट जो है वो वहाँ पे खाली, तो ऑब्वियसली बात है दैट इज़ गवर्नमेंट यहाँ पे आपको फाइन मारेगी, यहाँ पे आपको प्राइवेट इंस्टीट्यूशन जो आपको फाइन मारेगा। एंड ये यूजुअली फाइन अगर जैसे फॉर एग्जांपल आप अगर महाराष्ट्र की बात करोगे आयुष कोर्सेज की, आयुष कोर्सेज में अगर जैसे आपने बी एम एस में लिया, आपने बी एच एम एस लिया, आपने बी एम एस लिया हुआ है, अगर आप उनकी सीट छोड़ देते हो, भले वो गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट कॉलेज हो, आपको एटलीस्ट थ्री लैक्स का यहाँ पे दैट इज़ फाइन होता है। कितना? थ्री लैक्स का फाइन होता है। MBBS की सीट का तो भी दस लाख का फाइन है। कुछ लोगों को लगता होगा यार ये थ्री लैक्स कम है, ऐसा नहीं है, ठीक है। थ्री लैक्स ये आप पानी में डाल रहे हो, जैसा सम, समझ के ले लो पानी में डाल रहे हो। ये ऐसा भी नहीं है कि यहाँ पे आपने कभी इन्वेस्ट किया हुआ है, ये तीन लाख रुपए आपने कहीं इन्वेस्ट नहीं करे हुए, ये तीन लाख तो ठीक है, इसके साथ साथ ऑब्वियसली दैट इज़ आप अपने कॉलेज की फ़ीस भी तो गवाओगे, समझ रहे हो यहाँ पे मैं क्या बोल रहा हूँ, कॉलेज की फ़ीस भी तो गवाओगे। यहाँ पे कॉन्सिक्वेंसेस थोड़ा सी और भी चीज़ इसमें मैं एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि देखो कोई भी प्रोफेशनल कोर्स, ठीक है, यहाँ पे जितने भी आपको कोर्सेज दिख रहा है ना, B M S, B H M S, B O M S, physiotherapy, pharma, ये कोई छोटे कोर्सेज नहीं है। तो ये आप जो ड्रॉप लेके उनका जो वैल्यू डिग्रेड कर रहे हो, मेरे को बहुत लोग बोलते हैं सर बी एम एस छोटा है क्या, बी एच एम एस छोटा है क्या, बी ओ एम एस हमको क्यों ऐसे डाउनग्रेड नज़र से देखते हैं। ये वही लोग हैं, दैट इज़ ये Partial Drop वाले लोग हैं जो एक्चुअल में इन पर्टिकुलर कोर्सेज को डाउनग्रेड कर रहे हैं। इनके बारे में इनका स्कोप क्या है, इनका फ्यूचर क्या होने वाला है इन पर्टिकुलर कोर्सेज का, ये मैं अगले किसी वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। बट अगर मुझे पर्सनली पूछोगे तो यही वो लोग हैं, दैट इज Partial Drop लेने वाले लोग हैं जो इन कोर्सेज को डाउनग्रेड कर रहे हैं कि भाई मेरे को तो MBBS है, मैं ये कोर्सेज तो मैं ऐसे ही मतलब क्या बोलते हैं सेकंड चांस के लिए ले रहा हूँ, मैं, मैं, मेरे को दो नाव में सवार होना इसलिए मैं ये कोर्सेज को ले रहा हूँ। कॉन्सिक्वेंस समझ रहे हो? और उस उसमें भी ऊपर से एक चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये लोगों को समझ में नहीं आती, ये सिंस ये एक प्रोफेशनल कोर्स है, बी एम एस एक प्रोफेशनल कोर्स है, आप जाके डॉक्टर बन रहे हो, B H M S, B U M S, B H M S, ये डॉक्टर्स होते हैं। डॉक्टर्स में किसी भी, किसी भी आप MBBS की भी बात करो या फिर आप किसी भी आयुष कोर्स की बात करो, अगर आप एक डॉक्टर बन रहे हो तब आपको दैट इज़ बहुत अच्छी पढ़ाई करनी पड़ती है। अगर आप इवन फर्स्ट ईयर की बात करोगे ना, इतनी पढ़ाई करनी पड़ती है ना, स्पेशली उल्टा आगे जाके थोड़ा सा ईज हो जाता है। बट अगर आप फर्स्ट ईयर की बात करो, अगर सेकंड ईयर की बात करोगे, आपको इतना नया नया सिलेबस आ जाता है। प्लस इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो आप भूल ही गए, बेसिकली आप जब एक नए कॉलेज में जाते हो, एक नए एनवायरनमेंट में जाते हो, स्पेशली अगर आप एक कॉलेज में जा रहे हो तो इन दैट केस आपका टाइम वेस्ट होने वाला है। You are tend to get that is you will be tending to get that is distracted, ठीक है, आपकी टेंडेंसी ही होगी दैट इज डिस्ट्रैक्शन की, क्योंकि आप और नए लोगों से मिल रहे हो, वहाँ पे घुल मिलने का ट्राई कर रहे हो, वहाँ पे आप दोस्त बना, वहाँ पे आप दोस्त बना रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो, और वो दोस्तों का एम आपके साथ अलाइंड है ही नहीं। जबकि आप अगर किसी कोचिंग में जाते हो, वहाँ पर अगर आप दोस्त बनाते हो जो आपकी थिंकिंग के साथ बेसिकली अलाइंड है कि हाँ हमें तो एग्जाम को क्रैक करना है या फिर हमें पढ़ाई करनी है, हमें मेहनत करनी है, वो थिंकिंग जो है वो तो अलाइन कर ही नहीं रही ना आपके। जब आप उस पर्टिकुलर कॉलेज में जा रहे हो तो आपकी ये टेंडेंसी डेफिनेटली होगी, आप थक जाओगे कि भाई अब तो कॉलेज हो गया, इसके बाद थोड़े से आराम कर लेता हूँ।
समझ में आ रहा है? अगर मेरा तो सिंपल यहाँ पे ये मानना है, अगर आप ड्रॉप के साथ, समझ में हो आ रहा, मैं देखो यहाँ पे एकदम जनरलाइज नहीं करूँगा चीज़ कि भाई Partial Drop वालों का जो है वो सिलेक्शन नहीं होता, मैं ऐसा बिल्कुल जनरलाइज नहीं कर रहा हूँ, कुछ परसेंट केसेस है, बट क्या वो zero point zero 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 one percent लोगों को देखकर, zero point zero zero one percent लोगों को देखकर क्या आप Partial Drop दैट इज़ लेना चाहोगे? ठीक है, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि बेसिकली जहाँ पे एकदम कम परसेंट चांसेस होता है वहाँ पर जाके बेसिकली कुछ फोड़ दिया तो बहुत सही, सही हो जाएगा, नहीं, ये जीरो परसेंट वन वन, ये zero point zero zero one one percent chance जो है वो फोड़ने के बाद भी एक ऐसे कॉम्पिटिशन में जा रहे हो जहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारे लोग हैं। समझ में आ रहा है? वो तो बस एंट्री बैरियर zero point zero zero one percent का, बाकी तो लोग बहुत कचरे की तरह पड़े हुए हैं, कचरे की तरह डॉक्टर्स बन रहे हैं हर साल। समझ में आ रहा है मैं आपको क्या बोल रहा हूँ? तो जनरलाइज नहीं कर रहा हूँ ऑब्वियसली, दैट इज इसके दैट इज Partial Drop के साथ सिलेक्शन हुआ है, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, बट क्या आपको बेसिकली इतना खतरनाक वाला रिस्क लेना है अगर आपका ड्रॉप अटेम्प्ट के साथ नहीं हुआ? मैं आपको क्लियरली यहाँ पे यही चीज़ एक्सप्लेन करने का ट्राई कर रहा था कि अगर आपका एक फुल ड्रॉप के साथ नहीं हुआ या फिर दो ड्रॉप्स के साथ फुल अटेम्प्ट आराम से घर पे बैठ के पूरा दिन पढ़ाई करने के बाद भी अगर आप क्रैक नहीं कर पा रहे हो, तो आप खुद सोच के देखो कि आप एक प्रोफेशनल कॉलेज में एक प्रोफेशनल डिग्री जो परस्यू करते हैं वहाँ पर जाके, वहाँ पर आप कैसे या मैनेज करोगे अपना नीट का प्रिपरेशन जहाँ पे घंटों घंटों की प्रिपरेशन की ज़रूरत पड़ती है। तो वो थोड़ा सोच के देखो ना यार, थोड़ा कॉमन सेंस सोच के इसमें लगाओ। अगर कोई आपको ये बोल के दैट इज़ क्या बोलते हैं, ये कर रहा है, दैट इज़ मोटिवेट कर रहा है कि भाई Partial Drop ले ले, इवेंचुअली Mbbs की सीट लग जाएगी, ये 3 लाख रुपए कुछ नहीं है, कॉलेज में जो 1 लाख रुपए भर रहा है वो भी कुछ नहीं है, ठीक है, तो वो आपको पागल बना रहा है। उससे आप उसको बस आपको दैट इज़ स्पेशली अगर यूट्यूब पे देखोगे बहुत सारे लोग मिल जाएंगे आपको दैट इज़ Partial Drop वगैरह को प्रमोट करते हुए, बट वो सिर्फ अपने मॉनेटरी बेनिफिट्स के लिए कर रहे हैं। मैं आपको यहाँ पे सच्चाई बताने का ट्राई कर रहा हूँ, इसमें भी अगर कुछ लोग क्रिटिसाइज करते हैं मुझे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता, तुम लोगों से घंटा फ़र्क नहीं पड़ता। जो इस पर्टिकुलर वीडियो में भी अगर कोई क्रिटिसिज्म लेके आएगा तो मैं उनको डीमोटिवेट नहीं करना चाहता हूँ जिन्होंने अभी Partial Drop लिया हुआ है या फिर 2024 में लेना चाहते हैं। मैं आपको बस रियलिटी बताना चाहता हूँ कि एग्जैक्टली Partial Drop क्या है, Partial Drop क्यों नहीं लेना चाहिए। डीमोटिवेट नहीं कर रहा यार, तो, तो तुम्हारी ज़िंदगी है, तुमको जो करना है वो कर सकते हो, बट मेरे को रियलिटी बताना इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, समझ रहे हो? कॉन्सिक्वेंसेस समझ में आ गया। फाइन तो लैक्स ऑफ रुपीज़ तो भरेगा ही, आपको भरना तो पड़ेगा ही। वो जो लैक्स ऑफ रुपीज़ आप गलाने वाले हो उसका आप दो चीज़ें कर सकते हो ना यार, या तो दैट इज़ एक गुड कोचिंग इंस्टीट्यूट में इन्वेस्ट करते हो, या तो आप एक गुड कोचिंग इंस्टीट्यूट में इन्वेस्ट कर दो जहाँ पे आपको जैसे आप 3 लाख रुपए वेस्ट करने वाले थे या फिर आप 1 लाख रुपए अपने कॉलेज में डालने वाले थे, तो एक अच्छा अटैम्प्ट, ठीक है, एक अच्छा अटैम्प्ट जहाँ पर एक आपकी सिटी की बेस्ट हो सकती है या फिर किसी दूसरी सिटी की आपकी बेस्ट कोचिंग हो सकती है, वहाँ पे एटलीस्ट एक साल की फ़ीस जहाँ तक बात करोगे 1 लाख होगी, ज़्यादा से ज़्यादा 1.5 लाख रुपए फीस होगी, तो वहाँ पे जाके इन्वेस्ट करो, वहाँ पे जाकर आप अपना दिमाग लगाओ, पूरा चीज़ जान लगा दो और फिर जाके एग्जाम को क्रैक कर दो ना। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? पूरा टाइम उसमें इन्वेस्ट कर दो, पूरा उसमें झोंक दो अपनी एनर्जी, पूरा हार्डवर्क अपना लगा दो और अच्छा का अच्छा दैट इज़ जो पैसा वेस्ट करना है तो वो अच्छी जगह पे लगा दो, तो क्यों नहीं होगा सिलेक्शन आपका?
समझ में आ रहा है क्यों नहीं होगा सिलेक्शन आपका? ये चीज़ दिमाग में क्यों नहीं फिट होती तुम्हारी? या तो फिर अगर आपका ऐसा है कि नहीं भाई आप सिर्फ हमको नीट वाले की ऑप्शन बता रहे हो, तो जाओ भाई वो पैसा लो, 3-4 लाख रुपए जो भी है आपका, जो भी इंटरेस्ट वगैरह बन रहा है आपका, ऐसा है कि नहीं मेरा 2 हो गया, 3 ड्रॉप हो गया, 4 ड्रॉप हो गया, इवन दो मैं एक ड्रॉप के ऊपर किसी को रिकमेंड नहीं करता हूँ, बट अगर आपका 2 ड्रॉप हो गया, 3 ड्रॉप हो गया, 4 ड्रॉप हो गया, भाई वो पैसा लो जो आप दैट इज़ ये पर्टिकुलर ड्रॉप में या फिर Partial Drop में वगैरह में इन्वेस्ट करने वाले थे, वो पैसा लो कहीं पर और जाके इन्वेस्ट कर दो, कुछ और कर लो, कुछ बिजनेस कर लो या फिर इंजीनियरिंग या कुछ कर लो या जो भी है वो चीज़ कर लो, ठीक है। बिजनेस में तो ऑब्वियसली कितना ज़्यादा स्कोप वगैरह है, बट उसके एकदम डिटेल में नहीं जाऊंगा। मेरा पॉइंट यहाँ पे ये है कि ये जो पैसा आप यहाँ पे वेस्ट करने वाले हो तो उसको अपने आप के ऊपर इन्वेस्ट करो। ये सीट प्रोलैप्स में बेसिकली पैसा वेस्ट करने से कोई मतलब नहीं है, वो एनी वे आपका भी पैसा नहीं है, वो अपने पेरेंट्स ने, आपके पेरेंट्स ने इतना मेहनत से कमाया हुआ पैसा है वो, तो क्यों वेस्ट कर रहे हो उस चीज़ को। तो वीडियो आई आई होप आपके थोड़ा सा दिमाग में गया होगा जो भी इस साल 2024 के लिए यहाँ पे Partial Drop वगैरह Partial Drop वगैरह का सोच रहे थे। ऐसे ही जो भी आपके आपको प्रॉब्लम्स वगैरह होती है, ठीक है, जो भी आपके प्रिपरेशन से रिलेटेड, आपके स्टडी से रिलेटेड, आपकी डेली लाइफ से रिलेटेड, आपको कुछ भी प्रॉब्लम वगैरह रहती है, नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन करो, अपन उस प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। और डेली अपना अपना कमेंट सेक्शन में जैसे जैसे मेरी वीडियोस आती रहेंगी वहाँ पे लिखते जाओ कि हाँ भाई आज मैंने ये पढ़ा, आज मैंने ये पढ़ा, आज मैंने ये पढ़ा। उससे जाके आपको भी मोटिवेशन मिलेगा, आपको भी ये चीज़ होगी कि हाँ भाई अपन एक ट्रैक रख रहे हैं, आपने यूट्यूब पर देखा होगा, आपने इंस्टाग्राम पर देखा होगा, अगर आप यूज़ करते होंगे तो। आइडियली तो प्रिपरेशन में नहीं यूज़ करना चाहिए, बट अगर by somehow that is अगर आप यूज़ कर भी रहे हो तो आप अच्छी चीज़ें देखो, जैसे कि 75 हार्ड डे चैलेंज वो कर रहा है बेसिकली एक बंदा, तो वैसा आपने आपके लिए खुद चैलेंज लो, कुछ अच्छा चीज़ करो और पढ़ते रहो यार, पढ़ते रहो, अच्छा चीज़ करो, कुछ हार्ड वर्क करो, ठीक है। तो वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, नीचे लाइक ना लाइक दबाओ ना दबाओ, शेयर ज़रूर करो उन उन बच्चों के साथ जो कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे कंफ्यूज्ड है कि एग्जैक्टली हमें क्या करना चाहिए। मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में, टिल then bye bye.